भारत में जो कपास की खेती करते हैं उन किसानों को गुलाबी सुंडी, गुलाबी इली की बहुत समस्या का सामना करना पड़ रहा है। और इसकी मुख्य वजह यह है कि गुलाबी सुंडी है वो एक मोनोफेगस पेस्ट है, मतलब वो पेस्ट है, वो कीट है जो सिर्फ कपास को ही अपना फूड समझता है। पिछले पंद्रह बीस सालों से जब से बीटी आया है देश के अंदर, क्योंकि ये मोनोफेगस पेस्ट है और किसानों ने रिफ्यूज़ नॉन बीटी कॉटन नहीं लगाया, तो इसमें क्या रेजिस्टेंस डेवलप हो गया। एक प्लांट को बार बार खा रहा है जिसके अंदर बीटी है, तो बीटी के खिलाफ इसकी प्रतिरोधक क्षमता आ गई है। आज हमारे देश में pink bollworm को मैनेजमेंट करने के लिए कोई तकनीक नहीं है। जितने भी कीटनाशक हम लोग किसान जो यूज़ कर रहे हैं वो इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि ये जो कीड़ा है ये बॉल के अंदर, थोड़ा इधर दिखाइए, बॉल के अंदर फीड करता है, ये बॉल के अंदर चला जाता है और उसके अंदर फीड करता है। किसान जितना भी कीटनाशक स्प्रे करेगा वो कीटनाशक स्प्रे सब कॉन्टैक्ट कीटनाशक है और वो जब तक पेस्ट को टच नहीं करेगा, उसके कॉन्टैक्ट में नहीं आएगा, पेस्ट मरेगा नहीं। इसलिए किसान को कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी बढ़ रहा है और उसकी जो फसल है वो भी ख़राब हो रही है। पिछले दो साल से दो हज़ार बीस में भारत सरकार की जो सी आई बी आर सी संस्था है, उन्होंने भारत में मेटिंग डिसरप्शन के कीड़े को आप मिलने ही मत दो, ये एक नई तकनीक है जिसका बहुत लार्ज स्केल के ऊपर दुनिया में प्रयोग हुआ है, उपयोग हुआ है। इंडिया में फर्स्ट टाइम फेरोमोन जो हम मॉनिटरिंग के लिए काम में लेते हैं, सी सी टी वी जो किसान की तरह यूज़ करता है अपने खेतों में, कीड़े की कीड़ा आया कि नहीं आया उसको देखने के लिए, तो ये जो मेटिंग डिसरप्शन टेक्निक है उसको भारत की जो सी आई बी आर सी संस्था ने मान्यता दी है, उसको प्रमाणित किया है। इन दो तकनीक का देश के अंदर लार्ज स्केल के ऊपर डेमोन्स्ट्रेशन चल रहा है। ए टी जी सी नाम की कंपनी है, this is a company that is developing this gel based pheromone. You know, it's a pheromone that allows uh, easy application of the technology. Uh, similarly, there is another technology that is also being uh, utilized uh, through uh, Note, P B Note. Uh, so these are the technologies that are being experimented, and I believe, you know, uh, we, we must try to see that these technologies, uh, you know, cremit technology or P B Note technology is being widely accepted by the farmer. They have to be accepted on larger area, community-wide wide scale uh, approach is required, and we have seen very encouraging result, and I wish the company uh, uh, all the best of controlling pink bollworm. Thank you so much.
अगर आप इस वीडियो को पसंद करते हैं तो कृपया इसे अपने साथियों को साझा करें और खेती से संबंधित जानकारी वाले वीडियो के लिए कृपया हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।